साथियों नमस्कार। जैसा कि आप लोग थंबनेल से देख रहे हैं, आज के इस वीडियो में हम पीटीटी की सेकंड काउंसलिंग को लेकर के बात करेंगे कि पीटीटी की सेकंड जो काउंसलिंग है उसकी कट ऑफ है वो क्या जाने वाली है और कितने नंबर वाले स्टूडेंट्स हैं उनको कॉलेज मिल जाएगी और कितनी आपके साथियों यहाँ पर सीट खाली रही हुई है, कितनी सीटों पर आपकी सेकेंड काउंसलिंग का अलॉटमेंट जारी होगा, अलॉटमेंट आपको किस तारीख को होगा, सारी जानकारी और संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। तो प्लीज़ आपसे निवेदन है आप वीडियो को कम्प्लीटली देखें ताकि सारी जानकारी आपको समझ में आ जाए। इसमें उन स्टूडेंट्स को भी मैं जानकारी देने वाला हूं जिन्होंने पहले काउंसलिंग करवाई थी और फिर उनको कॉलेज मिल चुकी थी और उन्होंने किसी कारण से एडमिशन नहीं लिया, तो वो भी दोबारा से काउंसलिंग करवा सकते हैं। बता दूं जिनके ज़्यादा नंबर थे पहले उनको कॉलेज मिली थी, उन स्टूडेंट्स को अभी कॉलेज मिलने के चांसेज है वो ज़्यादा रहेंगे। देखिए पहली बात तो ये आ जाती है हमारे पास में कि जिनको कॉलेज नहीं मिली है वो सभी स्टूडेंट्स काउंसलिंग करवा दें, कॉलेज मिलने के चांसेज आपको रहेंगे, क्योंकि कुछ स्टूडेंट्स ने पहले भी काउंसलिंग नहीं करवाई थी और कॉलेज ज्वाइन नहीं की थी, तो वो सीटें भी खाली हो चुकी है। वो सीटें कितनी खाली रही है ये भी आपको बता दूं, सीटें आपकी अभी ज़्यादा खाली नहीं रही है, लगभग 500 से 600 के आसपास आपकी सीटें है वो खाली रही हुई है। यानी इतनी सीटें आपकी अंदाज से मैं बता रहा हूँ, ऑफिशियली अपडेट अभी तक नहीं आया है कि कितनी सीटें खाली है, लेकिन मेरे अंदाज से 500 से 600 सीटें अभी भी आपकी खाली बची हुई है। तो आप लोगों को अगर किसी को कॉलेज नहीं मिला है तो वो अभी दोबारा से काउंसलिंग करवा सकता है, चाहे उसने पहले काउंसलिंग करवाई हो या फिर नहीं करवाई हो, दोनों ही प्रकार के विद्यार्थी काउंसलिंग करवा सकते हैं। अब बात आती है कि पाँच हज़ार रुपये आपके दोबारा से लगेंगे या फिर नहीं लगेंगे। तो साथियों जिन स्टूडेंट्स ने काउंसलिंग पहले से करवाई है, पाँच हज़ार रुपये दिए हैं, वे अपने चालान नंबर के माध्यम से दोबारा से काउंसलिंग करवा सकते हैं, उनका कोई शुल्क नहीं लिया जाएगा। सौ पचास रुपये आपके जो मित्र वाला है वो ले सकता है आपसे काउंसलिंग करने के, बाकी आपसे कोई चार्ज है वो नहीं लिया जाएगा। दोनों ही स्टूडेंट्स काउंसलिंग कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा हम बात करें तो आपका जो अलॉटमेंट है साथियों वो कब जारी किया जाएगा। अलॉटमेंट है साथियों वो आपका आठ जनवरी को जारी कर दिया जाएगा। आठ जनवरी को आपकी अलॉटमेंट लिस्ट आएगी और जैसे ही अलॉटमेंट लिस्ट आएगी तो उसकी सूचना आपको हमारे यूट्यूब चैनल पर मिल जाएगी। इसके अलावा हम बात करेंगे यहाँ पर आपकी कट ऑफ की। तो कट ऑफ है साथियों आपकी, आपको पता है कि कट ऑफ आपकी जो आर्ट्स है, आर्ट्स में हम बात करें तो ओबीसी वालों की बात करें तो यहाँ पर दो सौ पैंसठ के पास आपकी कट ऑफ है वो आ चुकी है। तो आप मान सकते हैं कि 260 वाले स्टूडेंट्स को भी कॉलेज है वो मिलने के चांसेज हैं। हो सकता है 250 वाले स्टूडेंट्स को भी को मिल जाए, ठीक है। यहाँ पर साइंस, यहाँ पर एस सी एस टी की बात करें तो एस सी एस टी में तो यहाँ पर कॉलेज है वो ढाई सौ के आसपास है, स्टूडेंट्स को मिल चुकी है। तो ढाई सौ के आसपास वाले स्टूडेंट्स भी कृपया ध्यान दें, वो भी काउंसलिंग प्रक्रिया में भाग लें। इसके बाद में जो आर्ट्स में जनरल और आपका ई डब्ल्यू एस बच गया, तो ई डब्ल्यू एस की तो ओ बी सी के सेम बराबर ही चल रही है। किसी कॉलेज की कट ऑफ ज़्यादा रही है तो किसी की कम रही है, क्योंकि फिक्स कट ऑफ यहाँ पर इसकी नहीं रखी जाती है, हर कॉलेज की अलग अलग कट ऑफ रहती है। तो मैं इसको आपको जो औसत है उसके हिसाब से बता रहा हूँ। इसके बाद में जनरल की हम बात करें तो जनरल की साथियों आपकी है वो 270 वाले स्टूडेंट्स है, उनको भी कॉलेज मिला है कई कई कॉलेज में, तो आप लोग भी वहाँ पर काउंसलिंग करवा सकते हैं। एक स्टूडेंट्स को दो सौ अड़सठ नंबर पे भी कॉलेज मिली है जनरल में, आर्ट्स में। और यहाँ पर बात आ जाती है आपकी टीएसपी एरिया की, तो उनको तो यहाँ पर 200 के आसपास वाले स्टूडेंट्स को भी कॉलेज मिल चुका है। 200 के आसपास वाले स्टूडेंट्स को कॉलेज मिला है टीएसपी एरिया के अंदर, एससी एसटी है तो, ठीक है, बहुत ही कम, यानी कि उनकी तो सीटें ही खाली जाती है। और कोई स्टूडेंट्स उस तरफ से है वो एस टीएसपी एरिया वाले है वो बीएड बहुत ही कम करते हैं, इसलिए उनकी सीटें खाली जाती हैं, उन सभी को कॉलेज है वो मिल जाती है। इसके अलावा हम साइंस की बात करें तो साइंस में बात करें तो 328 पर ओबीसी वालों को मिला है, 327 पर ओबीसी के अंदर गर्ल्स को मिल चुकी है। अभी बात करें बॉयज़ की तो बॉयज़ की आपकी है वो 355 पे एक स्टूडेंट्स को कॉलेज मिल चुकी है। इसके अलावा मेरे पास में किसी का कमेंट्स नहीं आया था और अभी मैं आपको साइट पे ले जा करके भी दिखा देता हूँ कि यहाँ पर भी देखिए सारी जानकारी आपको दी हुई है, किस प्रकार से आपको फॉर्म अप्लाई करना है यहाँ से और किस प्रकार से आप चालान स्टेटस वगैरह सब चेक कर सकते हैं। देखिए साइट में थोड़ा सा समय लग रहा है, इसलिए ये चीज़ें मैं आपको अगले वीडियो में बता दूंगा। देखिए साइट ओपन हो चुकी है तो इसी वीडियो में ही बता देता हूँ। थोड़ा सा वेट आप कर लीजिए, इतने में आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लें। और आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम ग्रुप से भी जुड़ सकते हैं, वहाँ पर भी आपको जो जानकारियाँ हैं वो देखने को मिलेगी। हर जानकारी आपको समय समय पर उपलब्ध करवाई जाएगी। साथियों देखिए यहाँ पर जो जानकारी दी गई है, यहाँ पर सारे लिंक आपके एक्टिवेट कर दिए गए हैं और फॉर्म आपके जो काउंसलिंग के फॉर्म है वो शुरू हो चुके हैं, तो आप लोग आज ही अप्लाई करें। हो सकता है कल आपकी साइट में थोड़ा बहुत कोई दिक्कत आ जाए तो।
यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कॉलेज फिल है वो भी यहाँ से हो रहा है, कॉलेज लिस्ट निकाली जा सकती है, College Choice भर सकते हैं और अपडेट कर सकते हैं, इसे College Choice को लॉक कर सकते हैं और रीप्रिंट अपना College Choice निकाल सकते हैं। पाँच हज़ार रुपये का पेमेंट आप यहाँ से कर सकते हैं, इसकी रसीद निकाल सकते हैं और यहाँ से चेक चालान ट्रांजैक्शन स्टेटस आप लोग देख सकते हैं। तो ये सारी जानकारी मैंने आपको बता दी साथियों। आप का यदि कोई कमेंट है तो आप कमेंट बॉक्स में बताइए, उसका जवाब दिया जाएगा, हर स्टूडेंट्स की हेल्प की जाएगी। आप नंबर पे कॉल भी कर सकते हैं, तिरसठ छिहत्तर बानवे उनतीस तेरह, इस नंबर पे आप कॉल करके जानकारी ले सकते हैं। तो साथियों आपको ये वीडियो कैसा लगा पहले तो आप इसके बारे में बताइए, फिर आपका कोई कमेंट है तो आप कमेंट करके बता दीजिए।